तो इस वीडियो में हम बात करने वाले एक सब्सक्राइबर, उन्होंने हमसे कमेंट करके पूछा हुआ है कि उनको पीएनबी बैंक से दो लाख रुपए का gold loan लेना है, तो उनके जो है गोल्ड की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, तब उसके अगेंस्ट पे जो है पीएनबी बैंक उनको दो लाख रुपए का gold loan प्रोवाइड करेगा, किस रेट ऑफ इंटरेस्ट पर करेगा, महीने की उसकी किस्त कितनी बनेगी। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जानने के लिए वीडियो को पूरा आखिर तक वॉच करेंगे। तो चलिए आज शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो पीएनबी बैंक में gold loan की देखिए यहाँ पे स्कीमें चलती हैं, जिसमें अगर आपकी गोल्ड ज्वेलरी या गोल्ड ऑर्नामेंट्स हैं तो उसके अगेंस्ट पर लेते हो तो रेट ऑफ इंटरेस्ट 9.25 से स्टार्टिंग होती है। इसके अलावा अगर आपके पास सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड्स हैं उसके अगेंस्ट पे आपको लोन लेना है तो भी आपको सेम रेट ऑफ इंटरेस्ट पर ऑफर किया जाएगा। इसके अलावा आपको ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी भी प्रोवाइड की जाती है, जिसमें भी आपको 9.25 से रेट ऑफ इंटरेस्ट की स्टार्टिंग हो जाती है। और ये रहा आपका फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट पर। अगर आप फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट पर gold loan लेना चाहते हो तो 10.25% से पीएनबी बैंक में स्टार्टिंग हो जाती है। बात करें इसके यहाँ पे पीएनबी बैंक में कुछ डिटेल्स देख लेते हैं, फीचर्स वगैरह। तो पीएनबी बैंक में आप अपनी कोई भी गोल्ड ऑर्नामेंट्स हो गया, गोल्ड ज्वेलरी हो गया या गोल्ड के क्वाइन हो गए, तो उसके अगेंस्ट पे आप जो है अगर आप एग्रीकल्चर से जुड़े हो, मान लीजिए फार्मर वगैरह हो, कुछ एग्रीकल्चर से जुड़ी आपको चीजें खरीदनी है उसमें और उसके लिए आपको जो है आपने गोल्ड के अगेंस्ट पे लोन लेना है तो पीएनबी बैंक उस पर लोन प्रोवाइड करती है। और कुछ अदर पर्पस जैसे कि कोई मेडिकल ट्रीटमेंट हो गया, एजुकेशन पर्पस के लिए भी आप यहाँ से gold loan के लिए अप्लाई कर सकते हो। बात करें इसके फीचर्स की तो यहाँ पे देखिए जो मिनिमम लोन अमाउंट की स्टार्टिंग होती है वो होती है पच्चीस हजार रुपए से और मैक्सिमम जो है दस लाख रुपए तक का gold loan का अमाउंट आप यहाँ से ले सकते हो। अब मार्जिन कितना रखा जाता है, मार्जिन आपका जो है 65 टू 75% तक रखा जाता है। मान लीजिए आपकी गोल्ड की वैल्यू है एक लाख रुपए, तो उस पर जो है बैंक आपको कुछ केसेस ऐसे होंगे जिसमें 65 प्रोवाइड करेगी, क्योंकि आपको ये एक कारण बताना पड़ता है कि आप gold loan क्यों ले रहे हो, तो उस कारण जैसे कि अगर कोई मेडिकल इमरजेंसी के लिए आप gold loan ले रहे हो तो हो सकता है उसमें आप कम मार्जिन रखा जाए, तो यही जो है मार्जिन का रहता है। तो सिक्स आपकी गोल्ड वैल्यू का 65 टू 70% जो है यहाँ पे लोन प्रोवाइड करती है पीएनबी बैंक। इसके अलावा यहाँ पे सिक्योरिटी के तौर पे आप अपनी गोल्ड की जो ज्वेलरी होगी या आपके पास गोल्ड के कॉइन होंगे या ऑर्नामेंट होंगे तो वो आपको बैंक में देना पड़ेगा। और जो आप अगर आपके पास गोल्ड कॉइन है और गोल्ड कॉइन के अगेंस्ट पे आप लोन लेना चाहते हो तो एक कस्टमर जो है 50 ग्राम से ज्यादा जो है गोल्ड कॉइन को यहाँ पे गिरवी नहीं रह सकता, उसके अगेंस्ट पे लोन नहीं ले सकता। मतलब 50 ग्राम तक ले सकता है लेकिन 50 ग्राम से ज्यादा का नहीं ले सकता है। अब यहाँ पे जो आपकी गोल्ड की क्वालिटी है वो आपकी कम से कम 22 कैरेट के आसपास की होनी चाहिए। अगर आपकी 22 कैरेट के नीचे है तो फिर उस, उस केस में ये हो सकता है मार्जिन आपका जो है बढ़ा दिया जाए। आपको जो मार्जिन अगर 22 कैरेट में मान लीजिए आपको आपके गोल्ड वैल्यू का 75% मिले, तो अगर आप जो है 22 कैरेट से मान लीजिए आपकी गोल्ड की क्वालिटी का नीचे है तो हो सकता है आपको 65% गोल्ड वैल्यू का जो है लोन प्रोवाइड किया जाए। तो वही यहाँ पे बताया गया कि 22 कैरेट गोल्ड में जो है लोन अप्रूव होने के चांसेस जो है वो ज़्यादा रहते हैं। इसके अलावा जो है आप, आप यहाँ पे मैक्सिमम एक साल के लिए लोन ले सकते हो। और यहाँ पे देखिए आप ईएमआई वाले सिस्टम से भी ले सकते हो, तो ट्वेल्व मंथ इंस्टॉलमेंट आपको मिल जाएगा। जैसे कि आप होम लोन पर्सनल लोन लेते हो और उसकी महीने की किस्त जाती है, तो वैसे आप जो है gold loan में भी बनवा सकते हो। या आप इसमें टू हाफ ईयरली इंस्टॉलमेंट भी चलती है। मान लीजिए आपने छह महीने तो में आधी पेमेंट कर दी और बाकी के आधे जो छह मंथ है उसमें आधी पेमेंट कर दी, ये भी आप कर सकते हो। या आप मंथली मंथली जो है बारह ईएमआई जो है पे कर सकते हो। तो ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पे दो देखिए रीपेमेंट के मेथड रहते हैं। इसके अलावा यहाँ पे जो प्रोसेसिंग फीस लगती है वो पॉइंट सेवन फाइव परसेंट लगती है आपकी लोन अमाउंट का। प्री पेमेंट कोई भी चार्जेस यहाँ पे नहीं लगते। उसके अलावा डॉक्यूमेंटेशन के आपके पाँच सौ से पाँच हजार रुपए के चार्जेस लगेंगे। अब यहाँ पे जैसे कि हम देख लेते हैं, जो सब्सक्राइबर ने पूछा था कि उनको जो है यहाँ पे दो लाख का gold loan लेना है, तो उनको जो है 9.25 के रेट ऑफ इंटरेस्ट पर ऑफर किया जाएगा अगर आप वो फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट पर लेते हो। यहाँ पे हम देख लेते हैं अपने यहाँ पे gold loan की EMI calculator पे आ गए, तो दो लाख का हमने अमाउंट डाल दिया। अब दो लाख का gold loan लेने के लिए कम से कम आपकी गोल्ड की वैल्यू जो है वो ढाई लाख के आसपास की होनी चाहिए, तब जो है बैंक जाके उस पर दो लाख रुपए का आपको लोन प्रोवाइड करेगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे हमने डाल दिया जो चल रहा है नाइन पॉइंट टू फाइव परसेंट। और इसको लोन लेना है आप एक साल के लिए मैक्सिमम लोन ले सकते हो, तो दो लाख का लोन अगर एक साल के लिए लेते हो नाइन पॉइंट टू फाइव के रेट ऑफ इंटरेस्ट पर, तो आपकी देखिए महीने की किस्त जाएगी सत्रह हजार पांच सौ तेरह रुपए। टोटल इंटरेस्ट आपको पे करना पड़ेगा दस हजार एक सौ बासठ, टोटल पेमेंट करनी होगी दो लाख दस हजार एक सौ बासठ रुपए की। तो इस तरीके से आप चेकआउट कर सकते हो। अगर आपको पीएनबी बैंक से gold loan लेना है तो किस रेट ऑफ इंटरेस्ट पर ऑफर किया जा रहा है, क्या फीचर्स वगैरह मिलेंगे। इसके अलावा यहाँ पे pnb digital gold loan के थ्रू अगर आपको अप्लाई करना है तो यहाँ से आप अप्लाई भी कर सकते हो। यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल के, कैप्चर डाल के आप इंटर करोगे। इसके अलावा कुछ पर्सनल डिटेल्स आपसे मांगेगा, वो डिटेल्स डालने के बाद जो है इनके एग्जीक्यूटिव होंगे वो आपको कॉल करेंगे, या आप, आप अपनी नियरली जो है ब्रांच पीएनबी की जो ब्रांच होगी उसमें भी विजिट करके वहां से भी gold loan के लिए अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपको किसी भी बैंक के लोन्स के ऑफर जानने हो, चाहे वो होम लोन हो, पर्सनल लोन हो, car loan, two wheeler loan, education loan, saving account, credit card, ये ऑफर वगैरह के लिंक आप इस वेबसाइट पर देख सकते हो। और यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट हो गया, फीचर्स बेनिफिट हो गया, कोई ऑफर अगर बैंक ने लॉन्च किया होता है तो वो भी ऑफर वगैरह के लिंक आपको इस वेबसाइट पर देखने को मिल जाएंगे। तो इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और ये gold loan की EMI Calculator, इसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वीडियो अगर आपको हमारा इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हमें आप कमेंट करके बता सकते हो कि आगे आप किस लोन के बारे में हमसे जानना चाहते हो। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।